ये पंजाब की धर्ती बीरों की धर्ती है शुर्वीरों की धर्ती धर्ती है ये गुरुवों की धर्ती है ये संतों की धर्ती है ये त्याग और बलिदान की धर्ती है यहाँ का किसाँ पसीना पहा करके देश का पेट भरता है और यहाँ का जवान अपना खुन पहा करके माभार्ती की रक्षा करता है हिंदुस्तान में प्रदेश को बहुत है लेकिन पंजाब प्रदेशों से भी जादा कुछ और है पंजाब की आन, बान, शान भारत का माथा उचा करती है हिंदुस्तान का कोई पच्चा ऐसा नहीं होगा हिंदुस्तान का कोई नागरी का ऐसा नहीं होगा जिसने पंजाब की धर्द सिते निकले हुए गेहु से अपना पेट न भड़ा हो ऐसा कोई देश में इंसान नहीं ये पंजाब की धर्दी देने वालों की धर्दी है ये पंजाब की धर्दी जब जब देश को जर्रण पड़ी सीना तान करके कोई खड़ा रहा तो ये हमारा पंजाब खड़ा रहा है देश के लिए कुछ करके खड़ा नहीं होगा आया तो ये पंजाब ने करके दिखाया आदर्णिया प्रधान मंत्री जी सोचा 27 जन्वरी 2017 के आपके भाषन को याद दिला दूँ आच्छे महीने होगे किसान सड़कों पर बैठा है किस हाल में बैठा है वो सारा देश जानता है चुनाव के वक्त तो आपने कहा था कि किसान देश का माथा उचा करता है पर वो तो वोट लेने का मामला था अब तो सरकार बन गई अब क्या किसान मरे जीए सरकार को फुरसत कहा अगर किसी प्रधेश की मुख्यमंत्री के लिए प्रधान मंत्री को 15 मिनट का इंतिजार करना पड़ता है तो देश में वो सबसे वड़ा मुद्दा बन जाता है तीवी डिवेट्स उस पर शुरू हो जाते हैं बहस का मुद्दा हो जाता है पर छे महीने से किसान सडकों पर बैठा है वह इस देश में मुद्दा नहीं बारिश तुफान आधी में बैठा ये किसान अपने खेद खलिहान के लिए लडाई लड़ रहा है पर सरकार को इसकी कोई फिक्र नहीं विश्व के इतिहास में ये सबसे लंबा चलने वाला अंदोलन है इतिहास पड़ ले ओ कदी पिछे नी मुड़या कर दे और एग अलतुसी सिद्ध कर देती आज जे अंदोलन दुनिया दा नवेकड़ा अंदोलन होने बिड़े है दुनिया दे किसे कोने च भी एड़ा लंबा समा अंदोलन किते नी चलिया दुनिया दे किसे कोने च भी एड़ी वड़ी गिलती विच लोका ने अंदोलन विच शमूलियत नहीं कीती किसे भी कोने विच इनना शांत में अंदोलन नहीं चलिया साड़े एस किते विच पार्थ विच खास तोर थे एस अंदोलन ने अजादी दी लड़ाई वेड़े जिना लोका ने अजादी लेके दिती ओना दे पाए पूर्णिया ने शांत मोई अंदोलन चलाउन दा कंसेप्ट होर पका कीता है कड़कती सर्दी में चलचलाती धूप में बारिश और बचारों में ये लड़े और अड़े अभी भी वक्त है कि सरकार इन किसानों की बात सुने क्योंकि ये सहलाब खबरों में तो नहीं दिखता वर खबर यही है कि किसान पीचे हटने वाले नहीं है क्योंकि किसान कहते हैं ये उनके नसल और फसल की लड़ाई है